सर्वप्रथम तो जय श्री कृष्ण। आज हम जो बातें करने जा रहे हैं, यह समझ लीजिए आपके साथ भी कभी कभी घटनाएँ घटी होंगी। घटनाएँ क्या है? जीवन में कभी कभी कुछ ऐसा घट जाता है जो बड़ा ही आपके लिए सुखद होता है। आप किसी का इंतज़ार कर रहे हो और वह व्यक्ति, वह इंसान आपसे मिल जाए तो कितनी खुशी होगी। ऐसे में हम अब किसी को मित्र, कभी माता पिता कभी भाई बहन किसी भी चीज़ का कभी कभी इंतज़ार बहुत करते हैं या किसी की याद आने लगती है। हम सोचते यार क्या उनका हाल होगा, थोड़ा मिलजुल कर थोड़ा हाल चाल ले लिया जाए। होता क्या, कुछ होता नहीं इसमें है, बस कहते हैं ना कि दिल का रिश्ता होता है। जैसे ईश्वर से आस्था होती है तो हम उनसे अपनी बात कहते हैं, ऐसे ही संसार में ईश्वर ने माता पिता भाई बहन और एक मित्र के रूप में किसी इंसान को आपके जीवन में भेज देता है। कहते हैं कभी कभी बहुत सी समस्याएँ होती हैं और उन समस्याओं का निदान मित्रों से कहने पर भी हो जाता है। ऐसे ही आज मेरे एक परम मित्र से मेरी मुलाकात हुई और बहुत ही खुशी हुई, बड़ा ही आनंद आया। कुछ क्षण के ही लिए हम लोग मिले, लेकिन बड़ा आनंददायक रहा। होता क्या है कि देखिए, मित्र जो होता है, अगर सही मित्र मिल गया तो आपका मार्गदर्शन बड़ा ही सही करेगा। या कभी-कभी कहा गया है कि सही व्यक्ति के आप साथ हैं तो साथ रहने मात्र से, उसकी संगति से ही आप सही मार्ग की तरफ प्रेरित हो जाते हैं। मित्र भी अगर अच्छा मिल गया तो आप ऑटोमेटिकली सही मार्ग की तरफ जाने लगेंगे। आप गलत मार्ग की तरफ गलती से भी जाएंगे तो आपको बचाने के लिए होता है ना कि स्वयं वो आएगा या आपको मार्ग बताएगा कि यार ये गलत है, इस पर आप मत चलो। ऐसे मित्रों का मिलना बड़ा ही कठिन होता है। कहा जाता है भगवान की कृपा से ऐसे मित्र मिल पाते हैं। माता पिता भाई बहन ये तो आपको मार्गदर्शन करते ही करते हैं, चाहे किसी के भी हो, लेकिन मित्र, मित्र की कोई जाति नहीं होती है, ना कोई धर्म होता है। अगर सच्चे दिल से कोई मित्र बन जाता है किसी का, तो किसी भी जाति धर्म का हो, ना उम्र होता है ना बड़ा छोटा, मित्र तो मित्र होता है। जैसे आप देखे होंगे कृष्ण और सुदामा का था, वहां तो वो भक्त भी थे उनके, भगवान कृष्ण तो भगवान थे, सुदामा उनके भक्त थे, साथ में उनके मित्र भी थे, अर्जुन के भी सखा थे और उनके भगवान भी थे। नर नारायण का रूप। कहा भी गया है, आप देखे भी होंगे, कहते हैं संगति, <clears throat> जिस व्यक्ति की संगति, जिस इंसान की संगति अच्छी होती है, उसके जीवन में कष्ट आते भी हैं तो ऐसा लगता है कि कष्ट यूँ ही निकल जाते हैं। संकट आएगा, संकटों से निकलने का मार्ग भी मित्र बताता है। और गलत मित्र से संगति आपकी हो गई है तो जीवन में हमेशा कष्ट ही कष्ट होगा। कोशिश करनी चाहिए, ये धर्म ग्रंथों में भी बातें हैं, बहुत से साहित्यकारों ने इन बातों को बोला है। एक अच्छे मित्र का मिलना बड़ा ही मुश्किल होता है। देखिए, कहते हैं मित्र की पहचान कब होती है? जब आप बुरे दौर से गुजर रहे हो। ऐसा नहीं कि बार बार संकट आए। मित्र तो वही है या आपको संकटों से निकालने का मार्ग भी बता दे, या गलत मार्ग पर जा रहे हैं आपको रोके। अब आप बार बार गलत मार्ग पर जा रहे हैं, जानबूझ के जा रहे हैं, तो कौन बचा सकता है बताइए? सबको पता है कि ट्रक के नीचे जाओगे मर जाओगे। ट्रक के नीचे तुम जाओगे तो कितनी बार कोई बचाएगा? मार्गदर्शन कहते हैं गुरु भी अगर अच्छा मिल गया तो आप सही रास्ते पर आगे अग्रसर होते चले जाएँगे सरलता से। मित्र, कर्ण ने भी बोला है, मित्र बड़ा अनमोल रतन, कब इसे तोल सकता है धन, धरती की तो क्या बिसात, आ जाए बैकुंठ हाथ, उसको भी न्यौछावर कर दो, कुरुपति के चरणों पर धर दो। सोचिए मित्रता की क्या बात, क्या व्याख्या किया हुआ है कर्ण ने। आपने देखा होगा जब कर्ण का बीच सभा में बेइज्जती किया जा रहा था, भरी रंगशाला में, जानने को तो पता ही था उसकी मां को कि यह मेरा ही पुत्र है, लेकिन उस रंगशाला में नहीं बताई। वहां पर सिर्फ वो सूत पुत्र जाना जा रहा था और एक मात्र दरिद्र व्यक्ति गरीब। जब बेइज्जती हो रही है बीच सभा में, लेकिन आपकी प्रतिभा को पहचानने वाला कोई मिल जाए और उस स्थान तक पहुंचा दे जिसकी आप योग्य हैं, और गले भी लगा ले आपके दुख में, उससे बड़ा कौन हो सकता है। और ऊपर से एक पदवी दे मित्र। मित्र एक ऐसा शब्द है, न छोटा न बड़ा, एकदम बराबर, बराबर लेवल में बैठाता है।
हाँ, दोस्ती अगर कर लिए, लोग कहते हैं ना दोस्ती किए हो तो निभाओ भी उसे, अन्यथा दोस्ती करो ही मत। क्योंकि दोस्ती में अगर दोस्त एक दोस्त की मजबूरी न समझ सके तो दोस्ती ही किस काम की। ये भी होता है। दोस्त की भावनाओं को वही दोस्त समझ सकता है जो सच में दोस्त मानता हो, मित्र मानता हो। ऐसा नहीं कि मित्र आपका परीक्षा ले, बार बार अगर कोई मित्र परीक्षा ले तो ये कोई परीक्षा जीवन थोड़ो नहीं है। मनोभावों को समझ लेना ही बहुत बड़ी मित्र की पहचान हो जाती है। कष्ट में हो समझ गया कि यार मित्र का कष्ट में है, ये बताने की जरूरत नहीं कि मैं बहुत कष्ट में हूँ। बातचीत में ही मालूम हो जाता है, आवाज़ से, आंखों से ही मालूम हो जाता है कि मेरा मित्र बड़े बुरे दौर से गुजर रहा है। और जो सामने वाला मित्र होता है वह मन ही मन सोचता है कि जितना जल्दी हो सके यह निकल जाए इस दौर से तो बड़ा ही अच्छा। क्योंकि मित्र जो दोनों होते हैं सोचते हैं दोनों मित्र एक दूसरे से जब भी मिले तो हंसते हुए मिले, क्योंकि हंसता हुआ चेहरा सबको पसंद है, दुखित चेहरा किसको पसंद है। एक कहते हैं खिला हुआ गुलाब अगर आपके सामने मिल जाए तो कितना अच्छा लगता है। मुरझाया हुआ गुलाब कोई लेगा? कोई नहीं लेता है। तो जो कर्ण ने बताया कि मित्रता बड़ा अनमोल रतन, जीवन में एक मित्र का होना बड़ा आवश्यक है और उससे भी बड़ा बात है सच्चे मित्र का। ऐसा नहीं कि मित्र आपके अगल बगल ही रहे, मित्र कितनों दूर रहे, लेकिन कहते हैं ना कि फूल कहीं भी हो उसकी सुगंध जो मिल जाती है तो मन प्रसन्न हो जाता है। अगर हम अच्छे मित्र से मेरी मित्रता हो गई है, किसी इंसान की हो गई है, बस उतना ही काफ़ी रहता है। जीवन है तो मिलते रहते हैं। सबको पता है कि संसार से एक दिन चले ही जाना है। इस धरती पर बहुत से ऐसी मित्रताओं की मिसाल मिली है, इसको आप जानते हैं। सबसे अच्छा कृष्ण सुदामा का दिया जाता है, दुर्योधन और कर्ण का भी है। ऐसे बहुत से मित्र हैं। जीवन के संघर्ष में अच्छे मित्रों को जरूर रखिए। हाँ, कहीं कहीं बताया कि मित्र की पहचान कैसे करनी है। देखिए, सीधी सी बात है, अगर आप दोनों सच्चे हो तो मिलने से ही मन ऑटोमेटिक प्रसन्न हो जाता है। छल कपट जहाँ भी रहता है तब आप अपने मन की बात उससे नहीं कह पाते हो। हम अपने मन की बात किससे कहते हैं? उसी से कहेंगे ना जो लगता है कि यही मेरा मित्र है, यही व्यक्ति वो है मेरे मनोभावों को समझ सकता है। कहते हैं अपने दुखों को, अपने सुखों को भी किसी से कोई मैं सुनने वाला भी तो चाहिए, अब कहिए तो। तो ऐसा कोई तो इंसान हो।
और मित्र एक ऐसा होता है जो कि बातों को बहुत ध्यान से सुनता है, और जब सुनता है तो आपको भी अच्छा लगता है। हाँ, उसमें अगर कुछ गलत आप कर रहे हैं तो टोके भी कि देखिए ये गलत है, यहाँ से ऐसे मत कीजिए। तो आपको एक मार्गदर्शन मिल जाता है। और जीवन में कष्ट न हो तो कितना सुखमय होता है। तो मिलने से ही जो खुशी मिलने लगती है, उसके नाम से ही, उसके आने से ही खुशी मिल जाए कि मेरा मित्र इस इलाके में आ गया है, मेरा मित्र हमसे मिलने के लिए आ गया, या मैं उसके यहाँ जा रहा हूँ, आज वो यहाँ मिल जाएंगे, बड़ी ही खुशी होती है। और मित्रता में एक बात हमेशा होनी चाहिए, खुल के कोई बात कह लीजिए और वह बात आप दोनों के बीच ही रहे, तभी तो मित्रता है। अगर किसी मित्र ने किसी के भेद को खोला, वह मित्रता नहीं है, वह तो बहुत ही गड़बड़ भाई है। क्योंकि किसी का दुख, कोई अपना दुख आपसे कह रहा है, वो दुख आप किसी और से कह दे उसका, तो मित्रता कहाँ? वो तो आपको जान के बताया अपना दुख ना। तो मित्र वही है। सुदामा कृष्ण के पास गए और कृष्ण भगवान उन्हें समझ लीजिए कि उनके दुखों को ही समाप्त कर डाले, क्योंकि सुदामा को विश्वास था कि मैं अगर एक बार चला गया तो मेरा मित्र मेरे दुखों को दूर कर देगा। खैर वो तो भगवान थे, मित्र थे, साथ में भगवान थे, लेकिन आज भी ऐसा है कि मिलने से खुशी हो जाती है, मार्गदर्शन होता है, क्या करना है क्या नहीं करना है। एक अच्छा मित्र एक अच्छे मित्र से ज़रूर बताता है, सच्चा मित्र सच्चे मित्र से ज़रूर बताता है, और ये बातें उन दोनों के बीच ही रहती है जब तक जीवन रहता है। और मित्रता तभी तक बनी रहती है जब तक तीसरे को न पता चले। कहते हैं कि दो लोग जब खुश होते हैं तो तीसरे को जलन होता है और मित्रता बहुत दिन तक टिक नहीं पाती है। और किसको जलन होती है तो कोई नहीं जानता है, और मित्रता टूट जाती है। कहते हैं ज़्यादा मिठास जहाँ होता है वहाँ कीड़े पड़ जाते हैं। इसलिए मित्रता भी जहाँ हो तो मित्रता आप ही लोग के बीच में रहे। किसी तीसरे को ज़्यादा सुनेंगे ना कि हम लोग अच्छे मित्र हैं, ये दो मित्रों के बीच में तीसरा जरूर घुसेगा, उसको तोड़ के लाने कर देगा। और मित्र तो मित्र होता है, मिलने से जरूर प्रसन्नता होती है। तो आज के लिए इतना ही, फिर किसी दिन अन्य वीडियो मिलते हैं। तब तक के लिए जय श्री कृष्ण, जय श्री कृष्ण।